देखिए, इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। आपको बता दें कि Rjd जो बिहार की सबसे बड़ी पार्टी है उसको एक बार फिर से जो है धक्का लगा है। बता दें आपको कि Rjd से विधायक अनिल सहनी का विधायकी जो की सदस्यता जो है वो खत्म कर दी गई है। बता दें आपको कि बोचहा के बाद कुढ़नी में उपचुनाव की संभावना से मुजफ्फरपुर की सियासत जो है एक बार फिर से गरमा गई है। राजद के विधायक अनिल सहनी को सजा मिलने के बाद उनकी विधानसभा सदस्यता रद्द कर दी गई है। इससे कुढ़नी विधानसभा सीट के लिए उपचुनाव होना तय हो गया है। वहीं आपको बता दें कि उधर अनिल सहनी को सजा की खबर सामने आते ही सियासी गलियारे में जो है हलचल काफी तेज हो गई है। राजनीतिक बयानबाजी से लेकर उपचुनाव का और संभावित दावेदारों के नाम की चर्चा चालू है। 2020 के विधानसभा चुनाव में अनिल सहनी के निकटतम प्रतिद्वंदी और बीजेपी उम्मीदवार पूर्व विधायक केदार प्रसाद गुप्ता का कहना है कि उपचुनाव में जनता अपने वोट से जवाब देगी। बीजेपी अब उपचुनाव की तैयारी में जुटेगी और जनता के बीच इनका पोल खोलेगी। वहीं बता दें, अवकाश व यात्रा भट्टा एलटीसी घोटाले मामले में जो है दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने Rjd के कुढ़नी विधायक अनिल कुमार सहनी समेत तीनों, तीन का हाल ही में सजा सुनाई थी और अनिल सहनी को अलग-अलग धाराओं के तहत 3 साल की सजा सुनाई गई थी और 2 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया था। इसी केस में दोषी पाए गए एयर इंडिया के तत्कालीन ट्रैफिक सुपरिटेंडेंट एन एस नायर और ए के और दोषी अरविंद तिवारी को 2 साल की सजा हुई है। वहीं पचास हजार रुपये का जुर्माना, जुर्माना जो है वो लगाया गया था। इस केस में आरोपी था बगैर छुट्टी और यात्रा लाखों रुपए का भर्ती फर्जीवाड़ा जो है निकाला गया था। इस मामले में यानी कि एलटीसी घोटाले, घोटाले मामले में जो है 31 अक्टूबर 2013 को केस दर्ज किया गया था। तब अनिल सहनी राज्यसभा के सांसद हुआ करते थे। वहीं आपको बता दें कि अब अनिल सहनी की जो विधायकी है वो खत्म हो गई है। विधायकी उनकी जो सदस्यता है वो खत्म हो गई है और सियासी गलियारे में हलचल जो है काफी तेज हो गया है। बयानबाजी का जो दौर है वो शुरू हो गया है और एक बार फिर से जहां 2 सीटों पर विधानसभा उपचुनाव हो रहा है, मोकामा और गोपालगंज में, वहीं आज आपको बता दें कि पर, दोनों पर, जगह से प्रत्याशी जो है नामांकन करने पहुंचे हैं। मोकामा से दोनों प्रत्याशी जो है बीजेपी से जो है सोनम देवी वो भी आज नामांकन करने पहुंची हैं। वहीं बता दें आपको कि नीलम देवी जो महागठबंधन के प्रत्याशी हैं वो भी आज मोकामा के जो है उपचुनाव के लिए जो है लड़, लड़ने को दोनों मैदान में तैयार है। वहीं अब कुढ़नी के विधायक अनिल सहनी का जो विधायकी का सदस्यता है वो खत्म हो गया है। वहीं बता दें आपको कि अब सियासी गलियारे में जो है हलचल काफी तेज है, बयानबाजी का जो दौर है वो काफी तेज हो गया है। वहीं बता दें आपको कि एलटीसी घोटाले मामले में जो अनिल सह-, सहनी हैं उनको दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने Rjd के कुढ़नी विधायक जो हैं अनिल सहनी के समेत 3 को हाल ही में जो है सजा सुनाई थी और अनिल सहनी की जो है विधायकी अब खत्म हो गई है। बोचहा के बाद कुढ़नी में उपचुनाव का संभावना जो है अब जताया जा रहा है। मुजफ्फरपुर के सियासत जो है काफी गड़-, गरमाई हुई है। राजद के विधायक अनिल सहनी को सजा मिलने के बाद उनकी विधानसभा सदस्यता जो है वो रद्द कर दी गई है। इससे कुढ़नी विधानसभा सीट के लिए उपचुनाव तो होना जो है अब तय माना जा रहा है। वहीं आपको बता दें कि एलटीसी स्कैम में जो है अनिल सहनी जो है उनकी विधायकी जो है रद्द कर दी गई है। कुर्नी में भी अब विधानसभा उपचुनाव, विधानसभा उपचुनाव जो है होना जो है वो तय हो गया है। वहीं हमने आपको जो भी अपडेट होगा लगातार आपको देते रहेंगे। बहरहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे थे तो पेज को लाइक फॉलो कर ले, वीडियो यूट्यूब पर देख रहे थे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।